हलो लर्नर माई नेम इस रूची गुपता वेलकम टू माई चैनल रूची एको क्लासेज फार यूजी सी नेट इस वीडियो में हम यूजी टी यूपी पीजी टी प्रिप्रेशन के पार्ट थर्ड में करने वाल हैं इसमें हम जो हैं माइक्रो एकोनामिक्स का फुल रिवीज किया है ठीक और माईक्रो एकोनामिक्स में अगर सबसे पांच यूनिट हैं आपको पता है तो हमारा जो हैं फांच और SEC factor pricing है और पाचवा हमारा जो है welfare से related है ठीक तो first unit मैंने complete करा दिया है और micro economics में सबसे ज़्यादा most IMP अगर कोई unit है तो वो है first unit जिसको मैंने detail में with explanation information आपको full आपको उसकी जो है जितने भी उससे related question बनते होंगे super sure है कि आपको उन दोनों वीडियो आप देख लेंगे आपका होई जाएगा और maximum maximum आपके दोनों वीडियो मिला के 35 minutes है 30 to 35 minutes जिसमें अगर आप इतने टाइम दे रहेते हैं तो आपके जो है कम से कम अगर माइक्रो क्योंकि पेपर में माइक्रो मैक्रो ही ज्यादा पूछता है तो माइक्रो के question तो आप करी ले कुछ चीजों को छोड़के और बाकी के मैं कुछ इसमें अपना प्रोट कर रही हूं मतंबब टाइपिंग ऐपके सामने पढ़ाऊंगी और बताऊंगी क्या है कैसे है तो फर्स्ट क्योंकि जो है कि टाइपिंग का टाइम नहीं था और टाइम बहुत कम था ठीक तो इसलिए मैंने सुचा कि मैं आपको ऐसे ही बताती हूं तो जनरल एक्विलिब्रियम इसी ब्हुत है कि लेक्विलिब्रियम है था थीक जब ढ़ेंड आपको बुस्ट है कि हमारा इसटेबल एक्विलिब्रियम है या अन इस्टेबल एक्विलिब्रियम है ठीक तो जब demand हमारा supply को काटता है यानि हमारा supply दिया हुआ है demand supply को उपर से काटता है तो उसे जो है stable equilibrium करते हैं और जब हमारा demand supply को नीचे से काटता है समझे ऐसे होगा जैसे ये हमारा supply हो गया ये demand हमारा उपर से इसको कट किया ये stable equilibrium हुआ ठीक अब ये हमारा जो है सप्लाई हो गया ये हमारा जो है डिमांड हो गया ये हमारा जो है सप्लाई हो गया तो ये हमारा जो है अनस्टेबल एक्विलिब्रियम होगा क्योंकि हमारे जो है डिमांड ने सप्लाई को जो है नीचे से काटा है और जब हमारा डिमांड सप्लाई को ऊपर से काटेगा तभी हमारा equilibrium होगा और नीचे से काटेगा तो वह unstable equilibrium होगा इसके बाद एक है सायद आपने सुना आओगा या नहीं सुना आओगा तो आप प्रडूसमें कि लेबर करता है वहीं कंजप्शन गुड जो प्रोडूसर तो यह जो रॉबिक्स क्रूजर मौडल जो हन्टो वन इन्टू एन लुण उडल कहा जाता है यानि एक कंजूबर और एक producer और two good model होता है ठीक अब है cobweb model cobweb model is given by Nicholas Kaldor यानि cobweb model जो है हमें Nicholas Kaldor ने दिया है और यह जो है कि हमें quantity supply जो है previous year के price पर यानिकी previous year price पर depend करती है ठीक बक्सन है उन्होंने जो है social welfare का concept सबसे पहले हमें बक्सन ने दिया था प्रेटो आप्टिमेलटी क्राइटेरिया प्रेटो आप्टिमेलटी क्राइटीरिया जिसे प्रेटो ने दिया था यह perfect competition में apply होता है और इनका यह most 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 आ इंपी है इसमें क्या है कि अगर हम ऐक एलोकेशन में साफ नहीं होना चाहिए यानि एक इंडिवीजुल के अगर हम एक इंडिवीजुल के जो है कि एलोकेशन में जो चेंजेज कर रहे हैं तो दूसरे जो है कि दूसरे कंजुमर को उसको जो बेटर उससे अच्छे थी अगर अच्छे सिचुवीज़ नहीं है तो खराब सिचुवेशन में भी नहीं हो इसके तedes यह वह इससे related तो यह तीन पॉइंट है efficiency of distribution of commodities among consumer यानि consumer में distribution पर क्या condition होता है तो यहाँ पर marginal rate of substitution of x for y a का यानि a individual का equal हो जाता है marginal rate of substitution xy for b के ठीक यह पहला condition है दूसरा condition हमारा है efficiency in allocation of factor among firm यानि यह हमारा production से related है इसमें क्या है efficiency आफ production में तो marginal rate of technical substitution जो है की flow होता है production में ppc का ठीक वो होता है हमारा जो है और प्रोड़क्स हमारा x होता है वहाँ पर जो लेबर of labor for capital equals to होता है marginal rate of technical substitution for of y labor for capital ठीक यह इसके लिए होता है तीसरा जो कि most आइएंप अक्सर पूछा जाता है product mix यानि consumer और producer दोनों के लिए होता है marginal rate of production प्रोड़क्ट ट्रांस्फार्मेशन marginal rate of production transformation of x for y equals to marginal rate of substitution xy a के लिए और marginal rate of substitution a xy b के लिए ठीक अब हम नेक्ट चलते हैं काल्डोर hicks ने जो है compensation criteria दिया हुआ है double criteria is given by इसकी टोवर्स की ठीक अब हमारा जो है दूसरा unit यह जो है मारा पांचवा यूनिट का था welfare वाला unit ठीक और यह welfare में आ दिए कि welfare के बारे में सबसे पहले में boxon ने दिया था जी boxon कि तो अब जो है हम unit 4 को पढ़ेंगे verbally मैं आपको बताऊंगी और जो इस से related है वो मैं चीजे लिख दूंगी factor pricing ठीक तो factor pricing में एक theory है marginal productivity theory marginal productivity theory marginal productivity theory जो है सबसे जो है की J.B. Clark ने दी ती विडेवेंच सबसे fine तरीके से जो है marginal productivity theory जो है J.B. Clark ने दी थी विडेवेंच के साथ ठीक यह marginal productivity theory Clark ने दिया था और J.B. Clark की एक book का नाम है distribution of wealth ये पूछा जाता है पेपर में distribution of wealth जो है कि J.B. Clark की एक book है उसमें दिया हुआ है ठीक और जो इन्होंने ये marginal productivity theory दी हुई है इसमें जो है value of value of labor जो है determined होता है M.P.L. से ठीक और M.P.L. equals to weight ये इनका होता है next अब हम चलते हैं value of marginal product value of marginal product होता है value of marginal product ये फार्मूला है value of marginal product होता है marginal physical product multiplied by AR आपने जो है कि उसका जो है कि आप MRP देखते हैं ठीक MRP देखते हैं न किसी भी good का आप देखते हैं समान लेने जाते हैं तो MRP देखते हैं उसकी तो MRP क्या होता है marginal physical product multiplied by MR मार्जिनल रिवेन्यू आप पोड़क्त क्या होता है marginal physical product multiplied by MR यानि उसकी जो है cost price ठीक और यहाँ पर value of marginal product क्या होता है marginal physical product multiplied by AR यानि prices अब हम next अपना चलते हैं रेंट पे कि रेंट की थियोरी किसने रीजे तो आपको एक अच्छे से बात पता होगी रेंट की थियोरी जो है रिकार्डो ने दी थी ठिक रेंट की थियोरी जो है दी गई थी रिकार्डो और यहां पर हम जो है कि एक और रेंट की बात करेंगे कभी कभी option में रेंट के लिए पूछ देता है क्वाजी रेंट इसमें वेकर कॉम्बो में आपको पूछता है तो आप रॉबिंसन विद मार्सल लगा सकते हैं वैसे क्वाजी रेंट का अकेले आप कहें तो केवल और केवल जो है मार्सल ने दिया हुआ है अब क्वाजी रेंट के बारे में कुछ बाते पढ़ लेते हैं ज जो है यह जो है जीरो हो सकता है लेकिन क्वाजी रेंड निगेटिव कभी भी नहीं होता है दूसरी बात यह कि क्वाजी रेंड के वल सौट रन में होता है क्वाजी रेंड के वल सौट रन में होता है क्योंकि यह वैरियेबल पर लगता है ठीक और जो क्योंकि जैसे मसीनरी ह हो गई मसीनरी जो उसके जो है कि उसके मेंटेनेंस पर लगता है उसके क्वाजी रेन लगता है लांग रम में यह जी जिसको दिया है बेन ने ठीक आपको इसके के वाल नाम पता चल जाएंगे नाम याद रहेंगे तो अच्छा है आप कर जाएंगे तो theory of limit pricing given by बेन इसमें जो है prices और output को fix किया जाता है बस ठीक यहाँ पर एक point आपका हो गया और दूसरा theory theory of bombol theory of sales maximization match the following देलता है sales maximization theory given by तो bombol ने दिया हुआ है ठीक मौरिस ने कौन सो model दिया हुआ है managerial enterprises managerial enterprises theory जो है बौमल ने मौरिस ने दिया हुआ है उसके बाद जो है हमारा ओ विलियमसन theory ने भी जो है हमारा जो है sales maximization related जो है sales maximization related जो है ओ विलियमसन ने भी theory दी हुई है तो यहाँ पर जो है unit fourth हमारा जो है खतम हो जाता है यानि factor pricing की जो unit है जिसमें important important topic से related जो चीज़े मैं आपको आज करा रही हूँ वह factor pricing की चौथी unit खतम होगी अब हमें जो है दूसरी unit यानि cost and production and तीसरी unit यानि market इसमें हम जो है करेंगे अब आगे ठीक अब हम जो है अपनी तीसरी unit start करते है market की ठीक मार्केट की तीसरी unit start करते है इसमें आपको पता है कि तीन structure आप चार structure आप जो है market है different structure of market फर्स्ट परफेक competition PC फिन मोनोपॉलिस्टिक competition फिन मोनोपॉली है और जो है oligopoly है ठीक तो detail explanation चाहिए तो मैंने मोनोपॉली के और परफेक्ट कंप्टिशन के मैं करा चुकी हूँ मैं यहां पे आपको जो में चीज़े कराऊंगी ठीक तो अगर आपको जो परफेक्ट सबसे पहले स्टार्ट करते तो परफ्ट कंपडिशन में जो हें homogeneous product होता है large number है complete freedom होता है यानि कि कोई भी फर्म जो है यहां मोबिल्टी याफ फैक्टर फैैक्टर्ण होता है नॉलेच होता है कंजूबर की बारे में उसके पूडक्ट बारे में ठीक तो अब हम जो है इसमें जो है इसके conditions को बारे में पढ़ लेते हैं कि क्या condition होते हैं जो इसको fulfill करना चाहिए ठीक तो profit के लिए होता है total revenue minus total cost यह हमारा profit के लिए होता है in short run उसके अलामा हमारा जो condition होता है मार यमसी प्रोस से related वो condition यह होता है कि यह मार इकोल्स टू यमसी होना चाहिए इससे related आपको जो है mathematical question बहुत पूछते हैं तो इससे related आपको mathematical question बहुत पूछते हैं तो इसका फ़ला condition है यह मार इकोल्स टू जो है यह होना चाहिए ठीक दूसरा यमसी should be rising यानि यह जो हमारा इस तरही से कर्व है एकोल्स टू यमार ठीक यमार एकोल्स टू पी एकोल्स टू एकोल्स टू यमार यहां पर जब यमसी ऐसे राइस करना ही चाहिए यमसी और यह जहां पर कट करेगा हमारे एकोल्स टू यमसी वही पर हमारा जो है प्राइस एन आउटपूट का डिटर्माइन होगा ठीक यह हमारा जो है पॉफेट कंपटीशन का हो गया हमारा और फिर यहां पर अगर सट डाउन पॉइंट जो है मार्केट में पूछता है चाहि हमारी प्राइस एवी सी जो है तो वह रन करती रहती है ठीक और अगर हमारा जो है इस पूछ दिया कि सप्लाई करो क्या होता है ठीक परफेट कंपटीशन में हमारा सप्लाई करो क्या होता है तो यमसी के ऊपर परफेट कंपटीशन में हमारा सप्लाई करो क्या होता है तो में आपको यह week यह अगया इसे आता है ठोट के ऊपर यह यह सी सी पॉइंट जो मरख राइजिंग होता है वह मारा जो सप्लाइब कर अभास होता है मैं आपको बोल देती हूं दो सप्लाइब करव आपको पर एज राइजिंग part of short run short run marginal cost curve from the minimum point of AC यानि इस AC minimum point से जहां से हमारा AC को काट करके minimum उपर जाता है MC यहां से यह वाला part हमारा जो है rising part हो जो होता है वो supply curve of perfect competition होता है और इसमें जो है अब मैं आपको perfect competition से related कुछ part जो बता देती हो जो की paper में पूछता है पहला यह है कि हमारा optimum level वहाँ पे होता है optimum level या optimum allocation वहाँ पे होता है जहां पे minimum point आफ और long run AC करोता है यानि long run AC करो अपने minimum point पे होता है ठीक यह इस तरीके से यह है यह short run short run इसको मिला के यह ऐसे हमारा long run AC बनता है ऐसे short run है short run AC AC इसके minimum minimum point को मिला करके ये हमारा long run AC करो, ऐसे बनेगा और के聲 on minimum point पर long run AC करो का हमारा optimum point होता है और long run में perfect competition में long run में हमारा firm केवल normal profit earn करती है normal profit earn का मतलब zero economic profit होता है normal profit earn करने का economic profit earn करना होता है वो कोई भी और profit earn नहीं करती है केवल normal profit earn करती है in long run ये उसके conditions है ठीक दो चीजे मैंने आपको बता दी तीसरा ये कि output जो होता है वो produce किया जाता है minimum average cost पे यानि कि जो long run AC का minimum point है वो है firm only earn normal profit earn long run में जो है plant अपने full capacity से काम करती है और उसके अलावा जो है हमारा इसमें short run marginal cost equals to long run marginal cost होता है और equal to short run AC curve equals to LAC एक में नहीं आफे में दोताती है short run MC curve equals to long run MC curve short run AC curve equals to long run AC curve equals to P equals to EMR इसकी वज़ाई यह है कि यह horizontal to x अचे यहां पर P equals to AR equals to EMR है और यह हमार इकोल स्टू यम्सी को हम रख रहे हैं तो अगर short run वाला जब short run वाला इसके इसके बराबर होगा तो long run वाला भी बराबर हो जाएगा और यह दोनों एक दिसने के बराबर हो जाते हैं ठीक तो यह हमारा perfect completion यहां पर खत्म होता है अब मोनोपॉली के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं मोनोपॉली में क्या होता है कि single buyer होता है और यहां पर जो है कोई close substitute नहीं होता है ठीक single seller होता है कोई भी जो है close substitute good नहीं होता है उसका क्यों अपना होता है और restricted entry होती है यानि कि barrier to entry होती है और imperfect knowledge होता है यानि consumer को जो है good के बारे में ज्यादा knowledge नहीं होता है ठीक और हाँ monopoly में ही जो है कि legal monopoly और copyright वगरा चीज़े उसमें आती है और यहां पर जो है AR marker downward sloping कर होता है ठीक AR पहले इस तरह से होता है और MR उससे ज्यादा तेजी से जुका हुआ होता है ठीक और यहां पर एक learner index of monopoly आता है condition learner index of monopoly condition आता है जिसकी वीडियो मैंने अलग से अपने जो है डी उई है इसका link मैं आपको description में दे दूँगी learner monopoly indexer का जो की वीडियो में है और मैं प्लेडिस्ट में है और मैं आपको दे दूँगी उसका formula होता है यहां मार इक्वास तू यहां मार इक्वास तू पी वन माइनस वन अपान E यहे उसका condition होता है ठीक और एक होता है P equals to P equals to YUMC minus P एक होता है P equals to YUMC P equals to P minus YUMC upon P यानि कि यहाँ पे P equals to आप AR रख देंगे यह माइनस YUMC equals to YUMAR रख सकते हैं ठीक फिर divided by AR ठीक यह जो होता है 1 by E के बराबर होता है क्योंकि learner monopoly condition और elasticity यह दोनों एक दूसरे से inversely related होते हैं और यह आपका elasticity का approach है इस formula में ही इस formula में ही इस formula से ही आपका यह formula derivate हो जाएगा मैंने यह आपको learner monopoly वाले वीडियो में पुरे detail के साथ बताई हुए किस तरह इसका mathematical explanation होगा है यहाँ पर मैं आपको short में revision करा ही तो नहीं बताई है यहाँ पर यह elasticity का formula यह है और यह learner monopoly index जो है यह है ठीक next हम चलते है next हम चलते है अपना उसी के आदार पर जो है कि अगर हम यहाँ पर E की value रख देंगे तो हमारा AR और इसके value रख देंगे तो यहाँ से हमारी value आ जाएगी यम्मार और P की ठीक तो अब यहाँ से जो है कि इसमें भी condition होती है यम्मार इकोस टो YUMC और YUMC should be rising होना चाहिए और यहाँ पर जो है prices जो है greater than YUMR होती है in monopoly में monopoly में हमारी prices जो है YUMR से बड़ी होती है perfect में हमारी YUMR के बराबर होती है और यह monopoly earn करती है super normal profit monopoly firm जो है super normal profit earn करती है ठीक अब हम जो है next अपना चलते है monopolistic competition थोड़ा अब हमें जो है जल्दी जल्दी करना पड़ेगा क्योंकि वीडियो लेंदी होता जा रहा है तो bilaterial monopoly के बारे में थोड़ा सब पढ़ लेते हैं bilaterial क्या होता है bilaterial में क्या होता है कि यहां पे single seller और single buyer होता है अब हम next चलते हैं अपने monopoly के बारे में तो price discrimination आपको पता होगा price discrimination का मतलब होता है कि अगर एक consumer को जो seller होता है एक consumer को जो है 10 रुपे बेचता है price का और दूसरे consumer को जो है वो 20 रुपे वो भी जगह और area के हिसाफ से वो discrimination करता है तो इसको जो है price discrimination करते है जो first degree आप price discrimination होता है उसमें जो है zero consumer surplus होता है first degree आप price discrimination में जीरो consumer surplus होता है और second degree में जो है buy one get one free जैसे चीज़े अपलाई होती है जैसे आपका भी पूछ देता है buy one get one free किसमें होता है second degree आप प्राइस डिस्क्रिमिनेशन आप फस्ट डिग्री ठीक तो अब हम जो है कि अब हम जो है अगर आज़ो ज़्याद आवख oral interprets अवार्पर बैद को म्हां यदी है तो इलास्टी काम होती तो प्राइसेज ज़्यादा होते थियां जो इनवेस्टी सीटी में यह प्राइश प्राइश से ज्यादा होगी तो ज्यादा मोनो फॉलिस्ञेस कंपरिंशन को को सबसे पहले दिया था जोन रम्राबिंसन हम यह पर जोन रम्राबिंसन जो होई इसकोश करने वाले मोनोगेश्टिक और चांबर्लीन सबसे पहले जो है कॉंसेप्ट आफ सेलिंग कास्ट को जो है introduce किया गया concept of selling cost जो है introduce किया गया जो है Chamberlain के Chamberlain के थूँ और इसी monopolisty competition में जो है किया गया monopolisty competition में जैसा कि आपको पता है कि इस में जो है कुछ monopolisty compliance में Commission in differentry at the institute we would calm up the city अभी किyo जो है इसे जिएफर करतेडे चाहए characteristics अरो उसमें मीहाँ फर्म होती है, उसके बाद्थ फ्रीडम होती है यानि कि इस aggravating बल्कुल नहीं होती है अब हम् अब हम हम मोनो जी स्टिक कर रहे थे अब हम डियॉव पॉली मादल कुछ ऑ्लिगो जो डियो पॉली मॉडल कर लेते हैं इसे में क्यों इसके नाम जाना है ठीक तो हम करते हैं फर्स्ट है हमारा कुर्णोट डियो पॉली मॉडल ठीक कुर्णोट डिया था हमारा कुर्णोट मॉडल कुर्णोट जो है कि जीरो कॉस्ट पर डिपेंड करता है जीरो कॉस्ट ने ल कर लिजेगा कॉपी पेंस से आपको क्योंकि मेरे पास इतना टाइब नहीं कि मैं आपको ज्यादा से ज्यादा प्रोवाइट करना चाहती हूं तो आइसो प्रॉफिट कर जो दिया है हमारे वान इस्टैकल बर्ग ने दिया है और इस्टैकल बर्ड डियो पॉली जो मॉडल है स्टैकल बर्ड ने दिया ठीक और उसके बाद जो हमारा बर्टन है जुआगा मॉडल उसके बाद है चैंबरलीन का ऑलिगोपॉलिस्टिक मॉडल जो की इन्टर डिपेंडेंस पर डिपेंड करता है ठीक, ओलिगोपॉली बेसिकर इन्टर डिपेंडेंस यानि एक दूसरे क किंग डिमांकर किंग डिमांकर किस ने दिया था जह हमारा प lett सुबन करना है और इस profit earn कब करती है जब AR is greater than AC होता है and MR equals to MC होता है तब company जो है super normal profit earn करती है normal profit कब earn करती है जब AR equals to AC होता है और MR equals to MC यह तो सब में रहेगा तब यह जो है normal profit earn करती है या zero economic profit earn करती है और minimum loss यानि कि loss कब होता है जब AR is less than AC होता है तो हमारा जो company है वो जो है earn करती है loss earn करती है ठीक यह हमने अपने चार unit complete कर लिए है अब हमारा जो प्रोडक्शन और कास्ट से related जो है model बचा है इसमें हम जो है दो तीन मिनेट में जो है जल्दी-जल्दी करने की कोशिस तो मैं मैं जो है इसको आपको नेक्स वीडियो में जो है कास्ट और प्रोडक्शन से related क्योंकि इसमें प्रोडक्शन से रिल्टेट कुछ टीपी यानि टोटल प्रोड़क्ट मार्जिनल प्रोड़क्ट और उससे जो है लाओ डिमेशनिंग रिटर्ण लाओ वेरियेबल प्रपोर्ट्शन यह आइसो कॉंट मॉडल यह सारे जो चीजे थोड़ी इंपोर्टेंट तो इस से रिटेट जो है और उसमें पॉपडग्लस फोंक्शन भी आएगा इस स्ने वीडियो इसके भी यह बनाय यह यह सारी चीजे इंपोर्टेंट तो मैं आपको इसका मैं सोच नहीं हूँ कि with detail explanation मैं आपको next वीडियो में करूंगी तब तक जो है चार यूनिट को आप जो है revise कीजिए और मैं बहुत ही जल जो है इसका भी जो है micro economics का जो है production और cost का भी मैं दे दूंगी जो 10 से 12 मिनिट का होगा with detail explanation आपको अच्छे से मिल जाएगा with typing क्योंकि यह वारा तो मैंने तीन यूनिट ऐसे ही खतन किया तो अगर आपको वीडियो पसंद जया तो चनल को like करे subscribe करे बेल आइकन को प्रेस करना ना फूल जिये जिससे आपको आने वाले वीडियो की notification मिल जाए और हाँ मैं आपको जो है question answer की series भी start करने वाली हूँ जिसमें आप जो है answer दीजिएगा comment section में comment करके जिससे आपको आपके जो है test कि आपका level कितना है आपने कितना पास किया जिससे आपको confidence भी boost अप हो जाएगा तो मैं वो भी सुरू करने वाली हूँ तो thank you so much और please please वीडियो को like करे share करे subscribe